You don't want this? Fine, that's okay.
तो हेलो दोस्तों, welcome to horrorland. आज मैं आ गया हूँ आपके लिए एक और DISTURBING MOVIE लेकर। जैसा कि आप लोगों को डिस्टर्बिंग मूवीज़ कुछ ज़्यादा ही पसंद है, तो ये मूवी आपके लिए बहुत ही अच्छी होने वाली है। इस मूवी का नाम है dismal और ये मूवी 2009 में रिलीज़ हुई थी और आपको यूट्यूब पर ये मूवी कहीं नहीं मिलेगी। मूवी बहुत ही स्लैशरिंग और डिस्टर्बिंग है, तो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखना। और अगर आप इस वीडियो को देखने के बाद में इस मूवी को देखना चाहते हैं तो मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर इस मूवी को डाल दूंगा, तो आप वहां पर जाकर इस मूवी को देख सकते हैं। तो इस मूवी की कहानी शुरू होती है एक जंगल से, जहाँ पर dismal नाम के एक बड़े से लेक में बिली और नथन नाम के दो आदमी क्रोकोडाइल का शिकार करने आए थे। अब रात का समय था और दोनों फॉरेस्ट ऑफिसर से छुपकर शिकार करने आते हैं। अचानक से नथन को क्रोकोडाइल दिखता भी है, जिसे वो गोली मार देता है। उस समय दोनों बोट पर थे, लेकिन उस क्रोकोडाइल को गोली मारने के बाद भी उन दोनों को उसकी बॉडी नहीं दिखाई देती है और ना ही उसका ब्लड पानी पर दिखता है। तो इसलिए नथन बोट से उतरकर पानी के अंदर देखने जाता है, लेकिन तभी भी उसे वो क्रोकोडाइल नहीं दिखता है। अब अचानक से कोई पानी के अंदर उसे खींच लेता है। तब बिली को लगता है कि नथन उसे डराने के लिए ऐसा कर रहा है, लेकिन जब उसे बार बार बुलाने पर भी नथन पानी से ऊपर नहीं आता है तो उसे टेंशन होने लगती है और ऊपर से उसे ऐसा फील होता है कि कोई उसके आसपास है। हम किसी पर्सन को पानी के अंदर से बिली के ऊपर नजर रखते हुए भी देखते हैं। फिर अचानक वो पर्सन बिली को बोट से पानी के अंदर खींच लेता है और उसे जान से मार डालता है। यहाँ पर अब तक उस पर्सन का फेस नहीं दिखाया गया था, लेकिन उस किलर ने अपने चेहरे पर एक मास्क जरूर लगाया था। और वो किलर दोनों की बॉडी को अपने साथ में खींचकर फॉरेस्ट के अंदर अपने घर में ले जाता है और वहाँ पर दोनों की बॉडी के टुकड़े करके उनका मीट खाता है। मतलब कि ये किलर एक कैनिबल था जो कि उस फॉरेस्ट में आए लोगों का शिकार करता था। तो अब इसके बाद में कहानी एक टाउन के एक कॉलेज की तरफ आती है, जहाँ पर हम डेना नाम की एक लड़की को देखते हैं। डेना एक साइंस स्टूडेंट थी, लेकिन वो अपने प्रैक्टिकल में एनिमल्स का डायसेक्शन भी नहीं कर पाती थी। एनिमल को काटने के टाइम पर उसे बहुत घिन आती थी और उस दिन इस काम में उसकी हेल्प कॉलेज का एक नया प्रोफेसर कर्ट करता है। कर्ट ने कुछ दिनों पहले ही अपना ये जॉब ज्वाइन किया था और वो बहुत ही अच्छे से डेना को प्रैक्टिकल में हेल्प करता है और डेना को उसका बिहेवियर बहुत अच्छा लगता है। कर्ट एक स्टूडेंट ग्रुप को लेकर जंगल में प्रैक्टिकल के लिए जाने वाला था और उस प्रैक्टिकल के एक्स्ट्रा मार्क भी स्टूडेंट को मिलने वाले थे। कर्ट डेना को एक स्टूडेंट ट्रिप पर चलने को कहता है क्योंकि डेना बाकी प्रैक्टिकल में कमजोर थी और शायद इस ट्रिप के एक्स्ट्रा मार्क ही उसकी हेल्प कर सकते थे। डेना ट्रिप पर जाने के लिए रेडी हो जाती है और तब कर्ट अपना नंबर डेना को देता है। उसी रात को डेना इस ट्रिप पर जाने की बात अपने बॉयफ्रेंड ब्रैंडी को बताती है, लेकिन ब्रैंडी उसे जाने से साफ-साफ मना कर देता है क्योंकि वो डेना को अपने एक दोस्त की पार्टी में ले जाने वाला था। डेना फिर से ट्रिप में जाने की जिद कर रही थी और तब ब्रैंडी उसे धमकी देता है कि अगर वो ट्रिप पर गई तो वो उससे ब्रेकअप कर लेगा, जिसके बाद में उसका खर्चा उठाने वाला कोई भी नहीं होगा। ब्रेंडी की बात सुनकर डेना को बहुत ही बुरा लगता है और वो ट्रिप पर जाना कैंसिल कर देती है। अब अगले दिन कर्ट अपनी कार लेकर आता है अपने कुछ स्टूडेंट्स को ट्रिप पर ले जाने के लिए। उस ट्रिप पर शेली, गेरी और जमाल जाने वाले थे, लेकिन जमाल वहाँ पर ईव नाम की अपने एक दोस्त को भी लेकर आया था। जमाल ने कर्ट और बाकी लोगों को ये बताया था कि ईव बस उसकी एक दोस्त है, लेकिन ईव की हरकतों से हमें पता चल चुका था कि वो एक प्रोस्टिट्यूट है, क्योंकि वो उनके सामने बहुत ही इनअप्रोप्रिएट कपड़े पहनकर आई थी। और जब कर्ट ने उसे ठीक से कपड़े पहनने को कहा था तो उसने उनके सामने ही कपड़े चेंज कर लिए थे। जमाल के सामने कर्ट कुछ बोल नहीं पाता और इसलिए अब ईव भी उनके साथ में जाने वाली थी। बस अब तक डेना ही वहाँ पर नहीं आई थी। कर्ट ने उसका बहुत वेट भी किया था और जब वो डेना के आने की उम्मीद छोड़ चुका था तब जाकर डेना उसके पास में आती है। यहाँ पर डेना अपने बॉयफ्रेंड को बिना कुछ बताए इस ट्रिप पर आ गई थी, क्योंकि उसके लिए वो एक्स्ट्रा पॉइंट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी थे। अब कुछ देर में वे सभी अपने डेस्टिनेशन के लिए निकल जाते हैं और यहाँ पर वे लोग उसी जगह पर जा रहे थे जहाँ पर वो dismal लेक था। कुछ दूर जाने के बाद उनको रियलाइज होता है कि उनमें से किसी के भी फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है, लेकिन कर्ट उन्हें इन सब बातों के लिए टेंशन लेने से मना करता है, क्योंकि उसके पास में एक वॉकी टॉकी था जिससे वो वहाँ के फॉरेस्ट ऑफिसर को कांटेक्ट कर पाएगा। उस जगह पर पहुंचने के रास्ते में उनको बहुत सारी अबेंडन कार दिखाई देती है, मतलब कि पहले भी वहाँ पर लोग आए थे और उनमें से कोई भी उन किलर से बचकर नहीं जा पाया था। कर्ट भी वहीं पर अपनी कार को रोक देता है, क्योंकि यहाँ से फॉरेस्ट के अंदर उन्हें पैदल चलकर जाना होगा। ईव को ऐसी प्लेसेस जरा भी पसंद नहीं थी, तो इसलिए वो जमाल को उसके सर्विस के लिए ज़्यादा पे करने को कहती है और जमाल भी इस चीज़ के लिए राज़ी हो जाता है। जिसके बाद में कर्ट के कहने पर सभी लोग अपना सामान लेकर कर्ट की डायरेक्शन को फॉलो करते हैं। ये फॉरेस्ट डेना और कर्ट के अलावा किसी को भी पसंद नहीं था। डेना और कर्ट तो नेचर को एंजॉय कर रहे थे और वहाँ के एनिमल और बर्ड को देख रहे थे। कुछ ही देर में वे सभी उस dismal लेक के पास में आ जाते हैं। कर्ट सभी को उस लेक के पास कैंप लगाने को कहता है और सभी लोग ऐसा ही करते हैं। कैंप लगाने के टाइम पर कर्ट डेना को अपने पिता के बारे में बताता है, जो उसे उसके बचपन में सिखाते हैं कि जंगल में कैसे सर्वाइव किया जाता है। कर्ट की बातें डेना को बहुत ही इंटरेस्टिंग लगती है और वो कर्ट से उसके फादर से मिलने की बातें भी कहती है। तब कर्ट उसे प्रॉमिस करता है कि वो उसे उसके फादर से जरूर मिलवाएगा। अब इसके बाद में कर्ट सभी को एक घंटे का टाइम देता है ताकि वे लोग जंगल में घूमकर अपने प्रोजेक्ट के लिए कुछ नोट्स बनाएं। उसके कहने पर सभी लोग जंगल के अलग-अलग डायरेक्शन में चले जाते हैं, जहां पर डेना अपने प्रोजेक्ट पर काम पर लग जाती है, लेकिन बाकी लोग अपने अपने एंजॉयमेंट में लगे हुए थे। एक तरफ मौका देखकर गैरी शैली को प्रपोज करता है। शैली भी चाइल्डहुड से उसे लाइक करती थी और अब जाकर दोनों ने कन्फेस किया था, जिससे कि दोनों रिलेशन में आ जाते हैं और एक दूसरे को किस करते हैं। तो वहीं दूसरी ओर जमाल और ईव इंटीमेट होने लगते हैं और बीच में जमाल को ऐसा फील होता है कि कोई उन्हें दूर से देख रहा है, लेकिन ईव को लगता है कि उन्हें उनके दोस्त छुपकर देख रहे होंगे, तो इसलिए दोनों अपना काम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर जमाल का शक सही था, क्योंकि वो किलर दूर से उन सभी के ऊपर नजर रखे हुआ था। कुछ देर के बाद में सभी वापस कैंप में लंच करने के लिए आते हैं। डेना लेक के पास में अकेली बैठी थी तो कर्ट उसे बात करने जाता है।
कर्ट ने अभी तक लंच नहीं किया था, तो इसलिए डैना उसे अपना मीट सैंडविच ऑफर करती है, लेकिन कर्ट उसे खाता नहीं है। तब डैना को लगता है कि कर्ट वेजिटेरियन होगा, लेकिन कर्ट के मुताबिक वो वेजिटेरियन नहीं था, बल्कि वो किसी और चीज़ का मीट खाता है। अब ये कौन सा मीट था इस बारे में कर्ट डैना को कुछ नहीं बताता है। इसके कुछ देर के बाद में कर्ट सभी को लेकर लेक के पास में घूमने जाता है, जहाँ पर उन्हें उसे क्रोकोडाइल की डेड बॉडीज दिखाई देती है, जिसे मूवीज की शुरुआत में नथन ने गोली मारी थी। कर्ट के अलावा बाकी के लोग उस गोली लगे बड़े से क्रोकोडाइल को देखकर डर चुके थे, क्योंकि वो गन वाला पर्सन उनके आसपास हो सकता था, जिनसे उनको भी खतरा हो सकता था। लेकिन सबसे अजीब बात यह थी कि शिकारी शिकार करने के बाद में अपना शिकार वहां पर छोड़कर क्यों गया? शिकारी उस क्रोकोडाइल की स्किन को लिए बिना वहां से क्यों गया होगा? अब उन्हें क्या पता था कि मूवी की शुरुआत में शिकारी खुद एक किलर का शिकार हो चुका था। सभी ये सब देखकर वहां से वापस जाना चाहते थे। ऊपर से उनमें से किसी के भी फोन में नेटवर्क नहीं आ रहा था, जिससे कि वो अगर किसी समय मुसीबत में फंसे तो मदद भी नहीं बुलवा सकते थे। तब वो बाकी लोगों की रिक्वेस्ट करने पर और उनको टेंशन में देखकर कर्ट उस वॉकी टॉकी से वहाँ के फॉरेस्ट ऑफिसर को कॉन्टेक्ट करके कुछ ही देर में वहाँ पर डेल नाम का एक फॉरेस्ट ऑफिसर आता है, जो उस क्रोकोडाइल को एग्जामिन करता है। लेकिन डेल के मुताबिक उसे भी कोई आइडिया नहीं है कि इस क्रोकोडाइल को गोली किसने मारी। फिर वो सभी लड़कियों को रात के समय अपने कैंप में रहने को कहता है, क्योंकि वहाँ पर आए दिन खतरनाक शिकारी आते हैं। ऊपर से जंगल में बहुत सारे जहरीले सांप भी होते हैं। ये कहकर डेल वहाँ से चला जाता है और बाकी सब भी वहाँ से अपने कैंप में आ जाते हैं। दूसरी तरफ रात को डैना के बॉयफ्रेंड ब्रैंडी को पता चलता है कि डैना पार्टी में नहीं आई है और वो उसे बिना बताए उस ट्रिप पर चली गई है। ब्रैंडी को उस बात से बहुत ही गुस्सा आता है और उसे ये पहले से पता था कि डैना कहाँ पर जाने वाली है, तो इसलिए वो उसे वापस लेने के लिए उसी जंगल के लिए निकल जाता है। रास्ते में वो डैना को कॉल भी कर रहा था, लेकिन डैना का कॉल नेटवर्क की वजह से नहीं लग रहा था। अब यहाँ पर कैंप में ईव और जमाल बिना किसी को बताए चुपके से कैंप से दूर जाते हैं और एंजॉय करते हैं। दोनों वहाँ पर एक दूसरे के साथ में इंटीमेट होने लगते हैं और उनको इस बात का होश ही नहीं था कि वही मास्क किलर उनके पीछे खड़ा है। अचानक से वो किलर एक हुक जमाल की तरफ फेंकता है, जो कि उसके मुंह में जा फंसता है, जिसके बाद में किलर जमाल को उस हुक की हेल्प से अपनी तरफ खींच लेता है और उसकी बॉडी को हुक की हेल्प से लटकाकर ईव को दिखाता है। जमाल की वहीं पर मौत हो चुकी थी और ये देखकर ईव बहुत ही डर जाती है और वो चिल्लाकर वहां से भाग जाती है। लेकिन किलर ने जंगल के कुछ जगह पर कुछ ट्रैप्स लगाए हुए थे, उनमें से एक ट्रैप में फंसकर ईव का एक पैर कट जाता है। ईव बहुत ही दर्द में थी और फिर भी वो एक पैर से भागने की कोशिश कर रही थी और उसका वो एक पैर भी ट्रैप में फंसकर कट जाता है। अब साथ ही दोनों पैर के कटने के बाद में ईव का बैलेंस बिगड़ जाता है और उसकी बॉडी एक दूसरे ट्रैप में फंस जाती है, जिससे कि उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। ईव के चिल्लाने की आवाज़ कैंप के बाकी लोगों को भी सुनाई देती है और जब वो जमाल और ईव के कैंप में देखते हैं तो दोनों ही वहां पर नहीं थे।
तो इसलिए गैरी और कर्ट दोनों लड़कियों को वहीं पर रहने को बोलकर जमाल की ईव को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। जाने से पहले कर्ट डेना को अपना वॉकी टॉकी देकर जाता है ताकि अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो फॉरेस्ट ऑफिसर को बुला सके। फिर इसके बाद में जब कर्ट और गैरी उन्हें ढूंढ रहे थे तो उसी समय वो किलर उनके सामने आता है और कर्ट के सर पर वार करके उसे बेहोश कर देता है। उस किलर को देखकर गैरी बहुत ही डर चुका था और वो किसी तरह उस किलर से बचकर वापस कैंप में आता है, जिसके बाद में वो लड़कियों को उस किलर के बारे में बताता है और वहां से निकलने को कहता है। उसकी बात सुनकर शैली जाने के लिए रेडी थी, लेकिन डेना अभी भी कर्ट को लेकर वहां से जाना चाहती थी। तब गैरी उसे समझाता है कि अगर वे लोग सही समय पर यहाँ से नहीं निकले तो सभी मर जाएंगे। यहाँ से निकलने के बाद में कम से कम वे लोग पुलिस की मदद से जमाल और ईव और कर्ट को बचा सकते हैं। डेना भी गैरी की बात समझ जाती है, लेकिन वहां से निकलने से पहले डेना कर्ट की वॉकी टॉकी को अपने साथ में ले जाती है। फिर वो सभी छुपते छुपाते अपनी कार तक आकर बैठ जाते हैं। कार स्टार्ट होती है, लेकिन कार आगे नहीं बढ़ती है क्योंकि किलर ने उनकी कार का टायर पंचर कर दिया था। अब उन्हें समझ में नहीं आता है कि वो क्या करें। डेना फॉरेस्ट ऑफिसर को बोल देती है कि उनकी कार कहाँ है, तो इसीलिए फॉरेस्ट ऑफिसर के आने तक किलर से बचने के लिए तीनों कार के नीचे लेटकर छुपते रहते हैं। कुछ ही देर में वहां पर किलर आता है और उसे पता चल चुका था कि वे लोग कार के नीचे हैं। तभी वो डेना के पैर को पकड़कर उसे कार के नीचे से निकालकर उल्टा लटका रखता है। गैरी और शैली किलर को देखकर इतना डरे हुए थे कि वो डेना को बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर पाते हैं। डेना भी डर के मारे चिल्ला रही थी कि तभी वहां पर फॉरेस्ट ऑफिसर डेल आते हैं। डेल को देखकर किलर अपना हथियार वहीं पर छोड़कर वहां से भाग जाता है, जिसके बाद में गैरी डेल को उसे किलर के बारे में बताता है और उसे उस फॉरेस्ट से निकलने को कहता है। लेकिन गैरी की बात सुनकर भी डेल कोई भी जल्दबाजी नहीं दिखाता है। ऊपर से वो डेना को गलत तरीके से टच करता है, जो बात डेना को अच्छी नहीं लगती है। डेल की हरकतें देखकर गैरी उस पर गुस्सा करता है और उन्हें जल्दी से वहां से निकलने को कहता है। लेकिन गैरी की बातें सुनकर डेल उल्टा किलर के हथियार से उस पर ही वार करके उसे बेहोश कर देता है। उसी समय किलर भी वहां पर आकर डेना और शैली को पकड़ लेता है और अब जाकर हमें समझ में आता है कि डेल और किलर मिले हुए हैं, जिसके बाद में डेल दोनों लड़कियों पर भी वार करके उन्हें बेहोश कर देता है। कुछ देर के बाद में डेना का होश आता है और खुद को किलर के घर पर बंधा हुआ पाती है। उसके पास शैली और गैरी भी बंधे हुए थे। वहीं पर दूसरी सारी सड़ी गली लाशें भी थी जिन पर अब कीड़े लग चुके थे। उन लाशों को देखकर डेना चिल्लाती है तो किलर और डेल उसके पास में आते हैं और अब जाकर हमें उस किलर का फेस दिखाया जाता है जो कि बहुत ही अजीब था। यहाँ पर हमें पता चलता है कि उस किलर का नाम जैक है, जो कि डेल का ही बेटा है। वो बाकी नॉर्मल बच्चों से बहुत ही अलग था, तो इसलिए डेल ने उसे इस फॉरेस्ट के अंदर छुपा कर रखा, जहाँ पर वो दोनों लोगों का शिकार करके उनका मीट खाते थे। मतलब कि दोनों ही कैनिबल थे। डेल की बातों से हमें पता चल चुका था कि डेल इतनी जल्दी डेना और शैली को नहीं मारेगा, क्योंकि उसकी दोनों पर बुरी नज़र थी। वो तो दोनों लड़कियों को बहुत बुरी तरीके से टच कर रहा था।
शैली तो अभी भी बेहोश थी और डेना चाह कर भी कुछ कर नहीं पा रही थी। जिसके बाद में डेल के कहने पर जैक गैरी को पास के रूम में ले जाकर एक बेड पर लेटा देता है। फिर डेल गैरी के पास में आकर उसे जमाल और ईव का कटा हुआ सर दिखाता है और उन कटे हुए सर से गैरी को ज़बरदस्ती किस भी करवाता है। ये देखकर गैरी को समझ आ चुका था कि अब उसके साथ में क्या होगा। ऊपर से उसके पास ही जैक जमाल और ईव का मीट पका रहा था। फिर डेल के कहने पर जैक एक स्क्रू ड्राइवर को गैरी के हाथ के आर पर घुसा देता है और उसके बाद में एक बड़ा सा चाकू लेकर वो गैरी का हाथ भी बड़ी बेरहमी से काट देता है। गैरी इतना दर्द सहन नहीं कर पाता है और उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। अब पास के रूम से शैली और डेना गैरी के चिल्लाने की आवाज़ को सुन पा रहे थे और अब वे दोनों भी अपनी जान को लेकर बहुत ही डर चुके थे। उसके कुछ देर के बाद में डेना और शैली को डाइनिंग टेबल पर ज़बरदस्ती बैठा कर रखा जाता है और वहाँ पर डेल और जैक उनके दोस्तों का मीट खा रहे थे। डेल उनको भी वो मीट खाने के लिए फोर्स करता है, लेकिन दोनों उस मीट को नहीं खाते। इस बात से डेल को बहुत ही गुस्सा आता है और ज़बरदस्ती शैली के मुंह में वो मीट डालता है। फिर वो उसके हाथ में हथियार देकर खुद शिकार करके लाने को कहता है। डेल के मुताबिक अगर शैली ह्यूमन मीट नहीं खाएगी तो उसे खुद ही अपने खाने के लिए एनिमल का मीट लाना होगा। पर यह बस डेल की एक चाल थी। शैली जब वहां से भागती है तो डेल और जैक गन और एरो लेकर शैली का शिकार करने के लिए निकल जाते हैं। शैली जंगल से निकलने की पूरी कोशिश कर रही थी, लेकिन उसे कोई रास्ता नहीं मिल रहा था और ऊपर से डेल और जैक उसके ऊपर अटैक कर रहे थे। किसी तरह शैली खुद को उनकी गोलियों और एरो से बचा रही थी, पर एक समय पर जैक उसे पकड़ लेता है और तब शैली उसी हथियार से जैक के पैर पर अटैक करके वहां से भागती है, लेकिन वो ज्यादा दूर नहीं जा पाती है और एक ट्रैप में फंसकर उसकी बॉडी दो पार्ट में कट जाती है और उसकी वहीं पर दर्दनाक मौत हो जाती है। शैली का शिकार करके दोनों बहुत ही खुश थे क्योंकि अब उन्हें बहुत सारा खाना मिल चुका था। दूसरी तरफ डेना ने खुद को रस्सियों से आज़ाद कर लिया था। वहां से निकलने से पहले वो घर में कर्ट को ढूंढती है क्योंकि उसे कहीं भी कर्ट की डेड बॉडी दिखाई नहीं देती है। उसे पता था कि कर्ट जिंदा है और उसका शक सही निकलता है और कर्ट उसे एक रूम में सोया हुआ मिलता है। वो कर्ट को वहां से ले जाने के लिए उसे जगाती है। उसी समय पर वहां पर डेल और जैक आते हैं, जिसे देखकर डेना कर्ट के साथ वहां से भागने की कोशिश करती है, लेकिन तभी कर्ट डेना को पकड़ लेता है और उसे वहां से भागने नहीं देता है। मतलब कि कर्ट भी उनके साथ में मिला हुआ था। असल में कर्ट डेल का दूसरा बेटा था। वो नॉर्मल लोगों की तरह टाउन में रहता था और वहीं पर जॉब करता था और अपनी फैमिली के लिए कभी-कभी लोगों को फंसाकर इस जंगल में लाता था ताकि उसकी फैमिली उन लोगों का शिकार करके अपना पेट भर सके। इसी तरह कर्ट डेना और उसके दोस्तों को भी फंसा कर लाया था। कर्ट भी उन्हीं की ही तरह कैनिबल था, तो इसीलिए उसने एक बार डेना को कहा था कि वो एनिमल का मीट नहीं खाता है, वो किसी और का मीट खाता है। डेल और कर्ट बातें कर ही रहे थे कि वे लोग डेना को खाने से पहले उसके साथ में क्या करें कि तभी उसी समय उनका जनरेटर ऑफ हो जाता है। तब डेल के कहने पर जैक जनरेटर में ऑयल भरने बाहर चला जाता है। यहाँ पर डेना को यकीन था कि उसका बॉयफ्रेंड उसे ढूंढता वहां पर जरूर आएगा। तभी उसे डेल से पता चलता है कि उन्होंने उसके बॉयफ्रेंड को कल रात को ही पकड़ लिया था। डेल ने डेना के बॉयफ्रेंड ब्रैंडी को अपने फ्रिज में रखा था, जो कि अभी भी जिंदा था। डेल फ्रिज को खोलकर डेना को दिखाता भी है। अब डेना को पता चल चुका था कि उसे बचाने के लिए कोई भी वहां पर नहीं आएगा, उसे खुद ही कुछ करना होगा। तो इसीलिए मौका देखकर डेना एक फ्राइंग पैन से कर्ट और डेल के सर पर वार करके वहां से जंगल की तरफ भागती है, जिसके बाद उसे पकड़ने के लिए डेल, कर्ट और जैक गन लेकर डेना का पीछा करते हैं। कुछ दूर जाने के बाद डेल को वहां से कई सारे ट्रैप दिखाई देते हैं। उसे समझ में आ गया था कि वो इतनी जल्दबाजी में उन किलर और ट्रैप से बचकर जंगल से नहीं निकल पाएगी। वहां से निकलने के लिए उन तीनों कैनिबल किलर को मारना जरूरी है। तो इसीलिए डेना वहां पर उन किलर के घर में जाती है और पूरे घर में ऑयल डाल देती है। फिर वो एक बर्तन को बजाकर उन किलर को घर की तरफ बुलाती है और उसकी आवाज़ सुनकर किलर भी घर की तरफ आते हैं। तब डेना को भी एक गन मिल चुकी थी और उसी गन से वो किलर पर गोलियां चला रही थी ताकि वो उसके पास ना आए। एक समय पर डेना उस घर के पीछे चली आती है पूरे घर को आग लगाने के लिए, क्योंकि उसके प्लान के हिसाब से किलर घर के पास आ चुके थे। कि तभी जैक पीछे से आकर डेना को पकड़ लेता है। किसी तरह डेना खुद को उससे छुड़वाती है और उससे गन छीनकर उसी को गोली मारकर जान से मार डालती है। फिर वो पूरे घर में आग लगा देती है, जिससे वहाँ एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है। उसके बाद में डेना जंगल से निकलने का रास्ता ढूंढने लगती है कि तभी उसे अपना बॉयफ्रेंड ब्रैंडी मिलता है, जो किसी तरह उन किलर से बचकर उस घर से निकल आया था। दोनों एक दूसरे से मिलकर खुश हो ही रहे थे कि अचानक वहां पर कर्ट आता है, जो कि आग में आधा जल चुका था और अब वो खुद के हाथों को खा रहा था। कर्ट का ऐसा रूप देखकर ब्रैंडी डेना को वहीं पर छोड़कर भाग जाता है। कर्ट अभी भी डेना को मारकर खाना चाहता था। उसने जब से डेना को पहली बार देखा था तब से उसने सोच लिया था कि वो डेना के मीट को एक दिन जरूर खाएगा, तो इसलिए वो डेना को अपनी बातों में फंसाकर वहां पर लाया। इससे पहले कि कर्ट उस पर हमला करता, डेना एक चाकू से उल्टा कर्ट के ऊपर हमला कर देती है और उसके पेट को चीरकर उसके इंटरनल ऑर्गन को बाहर निकालती है। यहाँ तक कि डेना कर्ट का हार्ट भी उसके सामने निकालकर उसे दिखाती है, क्योंकि वो एक मेडिकल स्टूडेंट थी तो उसे पता था कि कैसे क्या क्या करना। जिसके बाद में कर्ट वहीं पर तड़प तड़प कर मारा जाता है। डेना एक ऐसी लड़की थी जो कि एक एनिमल को भी नहीं काट पाती थी और अब उसने इतनी बेरहमी से एक इंसान को काट काट कर मार दिया। इन सब इंसिडेंट की वजह से डेना की मेंटल हालत बिगड़ चुकी थी और अब वो पागलों की तरह हंसते हुए उसी तरफ जाने लगती है जहाँ पर उन किलर का घर था। मतलब कि डेना अब हमेशा के लिए उन किलर की तरह वहीं पर रहने वाली थी। तो वहीं पर बात रही डेना के बॉयफ्रेंड ब्रैंडी की, तो वो भी उन ट्रैप से बचकर उस जंगल से नहीं निकल पाएगा, क्योंकि उसे उन ट्रैप्स के बारे में कुछ पता नहीं था। और जब तक उसे पता चलेगा उससे पहले ही उनमें से एक ट्रैप में फंसकर उसकी मौत हो जाएगी। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मूवी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो चैनल को लाइक ज़रूर करना। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में।